नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, हम बात करेंगे कुंभ राशि वाले जातकों के लिए 19 जून शुक्रवार का दिन कैसा रहेगा। व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही इस दौरान बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में और किए जाने वाले उन महत्वपूर्ण कार्यों के बारे में आपको बताएंगे। आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है और कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान, इज्जत, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो सकती है और कार्य क्षेत्र में आप किस प्रकार से बेहतर परिवर्तन कर सकते हैं और समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले किस प्रकार से आपकी इज्जत कर सकते हैं, आपका आज का दिन कैसा व्यतीत होगा और आप समाज में अपने एक अलग से भी अलग पहचान बनाने में किस प्रकार से कामयाब हो सकते हैं, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जो भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं वे जय माता दी अवश्य लिखें तथा माता रानी के सच्चे भक्त वीडियो को पूरा जरूर देखें ताकि माता रानी के द्वारा बताई गई उन महत्वपूर्ण बातों के बारे में, उन महत्वपूर्ण संकेतों के बारे में माता रानी के सच्चे भक्तों को पता हो सके और माता रानी आपके जीवन में धन दौलत की वर्षा कर सकें, आपके परिवार में सुख शांति बनाने में आपको कामयाबी बना सकें। तो मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि कुंभ राशि वाले जातकों के लिए यह समय काफ़ी शुभ रहेगा। आपको मित्र वर्गों से सहयोग मिलेगा। अगर आप नौकरी पेशा वाले हैं तो नौकरी में पदोन्नति होंगे, सुख सुविधाओं में आपकी वृद्धि होंगी, आपके घर में धन दौलत की वर्षा होंगी, आपके रुपए पैसों की जो कमियां थीं वे दूर होंगी। तथा आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने जीवन में सभी रोग से, शत्रु पर भी विजय की प्राप्ति कर सकते हैं। नौकरी आदि के लिए आपका समय अनुकूल रहने वाला है और आपको हर क्षेत्र में आप मेहनत करके सफल जरूर होंगे। आपको अपनी मेहनत का परिणाम अवश्य ही प्राप्त होने वाला है। तथा मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि कुंभ राशि वाले जातकों को अपने सुख सुविधाओं के साथ साथ अपने धन दौलत में बढ़ोतरी करने के विशेष मौके भी प्राप्त होंगे। आपको बताना चाहेंगे कि जब हनुमान जी ने विभीषण से सीता का पता पूछा था तो तुलसीदास जी ने लिखा है सुंदरकांड में कि जुगति विभीषण सकल सुनाई, चले हो पवन सुत विदा कराई। अर्थात इसका तात्पर्य है कि विभीषण ने माता सीता के दर्शन की युक्तियां तो कह सुनाई। विभीषण को हनुमान जी समझा चुके थे कि आप राम नाम तो लेते हैं परंतु राम काम नहीं करते। ज़्यादातर लोग संसार में ऐसा ही करते हैं और कुंभ राशि वाले जातकों को भी बताना चाहेंगे कि आप भी ऐसा ही करते चले आ रहे हैं, परंतु राम काम का अर्थ है तिलक लगाना, मंदिर जाना, पूजा करना नहीं। आपको बताना चाहेंगे कि आप जिस भी कार्य से जुड़े हैं, जो भी कार्य आप करना पसंद करते हैं और आपको आपके जीवन में जिस भी प्रकार जो भी समस्याएं हैं, जो भी आपकी अड़चने हैं, उनको आप निश्चित तौर पर पूरा करने की अवश्य कोशिश करें। आप अपने जीवन को सफल और सुनिश्चित बनाने के लिए तथा अपने जीवन को काफ़ी सफल बनाने के लिए आप प्रयास कर सकते हैं। आपको राम जी, माता रानी आपके सभी समस्याओं से छुटकारा दिलाने में आपकी मदद अवश्य करेंगे, परंतु आपको कार्य निश्चित तौर पर अपने करने होंगे। आप अपने कर्तव्यों का पालन करते रहें और आप किसी दूसरे के कार्यों में हस्तक्षेप न करें। आप अपने कार्यों को सही तरीके से पूरा करने की अवश्य कोशिश करें तथा व्यवसाय में, नौकरी में परिवर्तन की संभावनाएं हो सकती हैं, मानसिक तनाव में वृद्धि हो सकती है और आपको दिन के अंत में परिवार से दूर रहना भी पड़ सकता है। तो मित्रों, कुंभ राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपको अपने कार्यक्षेत्र के साथ साथ अपने धन दौलत में भी बढ़ोतरी करने के बेहतरीन मौके की प्राप्ति होंगी। आपके भाग्य में वृद्धि होंगी। आपके पुत्र भी आपको सहयोग कर सकते हैं तथा नवविवाहितों को पुत्र रत्न की प्राप्ति हो सकती है। मान सम्मान यश में वृद्धि होंगी और आपको अपने विवाहित जातकों के लिए यह समय सुखद रहेगा। आप अपने मकान की, अपने घर के पुनर्निर्माण के लिए अच्छे अवसर भी प्राप्त कर सकते हैं। आपके मित्र से आपके कष्टों को समाधान मिल सकता है। आपके आय में बढ़ोतरी होंगी और अगर आप गुप्त रोगों से परेशान हैं तो आपको इस समय माता रानी आपकी समस्याओं से अवश्य ही आपको छुटकारा दिलाने वाली हैं। पारिवारिक जीवन में आपको थोड़ी सावधानी बरतने की जरूरत रहेंगी, अन्यथा परिजनों के साथ आप बेवजह विवाद कर सकते हैं। ऐसे में आपकी मानसिक तनाव बढ़ सकता है। तो तुला राशि वाले जातकों का सहयोग आपको अवश्य ही प्राप्त होगा। अगर आपके जीवन साथी या जीवन संगनी अगर तुला राशि की हैं तो आप अपने जीवन में जरूर सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, कुंभ राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपको आकस्मिक कोई बड़ी सफलता मिल सकती है तथा आपको आज के दिन बेकार की बातों पर ध्यान देने के बजाय अच्छे लोगों से मित्रता को कायम करने की ज़रूरत रहेंगी। आप यात्राएं कर सकते हैं, व्यवसाय को बढ़ाने के लिए आप संघर्ष कर सकते हैं, जिससे व्यवसाय के क्षेत्र में उन्नति अवश्य होंगी। आपके दिन की शुरुआत अनेक प्रकार के शुभ कार्यों को करने से होंगी, परंतु दिन के मध्य में आपको अनेक प्रकार की बड़ी मुसीबतों का सामना भी करना पड़ सकता है। आप रोगादि से परेशान हो सकते हैं। बेवजह की बातों पर ज़्यादा ध्यान न देकर आपको कामकाज पर ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत रहेंगी। मित्रों, कुंभ राशि वाले जातकों के भविष्य फल के अनुसार अच्छे अवसर भी आपको कुछ समय के बाद जरूर प्राप्त होंगे।
आपको संतानों के द्वारा आपके जो भी कष्ट थे उनसे आपको छुटकारा अवश्य प्राप्त होंगी। शादीशुदा जीवन में प्रेम संबंधों में अनबन के कारण आप संबंध जो बिगड़े हुए थे वो भी माता रानी की कृपा से सुधर सकता है। कानून से जुड़े मामलों में आपको विजय प्राप्ति होंगी। कोर्ट कचहरी के सारे मुद्दे आपके पक्ष में होंगे। छोटी छोटी यात्राएं हो सकती हैं, आय में बढ़ोतरी होंगी और अगर आप किसी प्रकार से कोई कार्य को करना चाहते हैं तो आप अवश्य करें। कार्य क्षेत्र में उन्नति अवश्य होंगी। दिन की शुरुआत आपके मान सम्मान और आपको सहज की प्राप्ति होंगी तथा आपको बताना चाहेंगे कि आपको अचानक से आर्थिक लाभ हो सकता है। आर्थिक लाभ होने की वजह से आप थोड़े से परेशान जरूर होंगे, परंतु आपकी परेशानियां अवश्य दूरी होंगी। आर्थिक स्थितियों को मजबूत करने के लिए आप अधिक से अधिक प्रयत्नशील रहेंगे। जीवन संगनी से आपका प्रेम बढ़ेगा। जीवन संगनी आपके साथ हर कार्य में सहयोग करेंगी। अनेक प्रकार की कठिनाइयों का सामना करने के उपरांत आप अपने सभी समस्याओं को समझदारी से सुलझाने में काफी सफल रहेंगे। और मित्रों, कुंभ राशि वाले जातकों के लिए यह समय बहुत ही शुभ रहेगा। आपको अपने कार्य क्षेत्र में और अगर आप नौकरी पेशा वाले हैं तो आपको अपने व्यापार में, व्यवसाय में काफ़ी बड़ी खुशखबरी भी प्राप्त हो सकती हैं तथा आप अपने जीवन में जिस मौके की तलाश कर रहे थे वो भी आपको प्राप्त हो सकता है। समाज के लोगों के साथ आप जुड़ सकते हैं, समाज के लोगों के साथ आप वार्तालाप कर सकते हैं और समाज की ज़रूरतों को पूजा करने के लिए आपको विशेष जरूरत रह सकती हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने जीवन को और ज़्यादा सफल बनाने के लिए अपने माता-पिता से सहयोग भी प्राप्त कर सकते हैं। आपको अपने कार्यक्षेत्र के साथ-साथ अपने सम्मान की प्राप्ति होंगी। इसके साथ ही आपका आज का दिन आपको धनी और प्रसिद्ध बना सकता है। हालांकि आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य आज प्रभावित हो सकता है। व्यापारिक और व्यावसायिक संदर्भ में आप मेहनती होंगे। प्रभावशाली व्यक्तियों की सहायता से आप अपनी स्थितियों को, अपने व्यापार को, अपने व्यवसाय को सुधारने में काफी सक्षम अवश्य होंगे। तो मित्रों, कुंभ राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपको आज के इस वीडियो के माध्यम से उपाय भी बताया जाएगा, जिन उपायों को करने से आप अपने जीवन में काफी सफल, काफी खुशनसीब आप महसूस कर सकते हैं। माता रानी की कृपा भी आपको प्राप्त होंगे। रोग आदि से आपको छुटकारा अवश्य प्राप्त होगा। हर क्षेत्र में मेहनत करके आप सफल होंगे। आपके घर में मांगलिक कार्य संपन्न हो सकता है तथा शेयर बाजार सट्टे में भी आपको सावधानी पूर्वक धन निवेश करनी चाहिए तो आपकी अच्छी खासी कमाई बढ़ सकती है। धन कमाने में आपको आ रही मुसीबतों से, आ रही मुश्किलों से भी छुटकारा मिल सकता है। माता रानी की कृपा से आपको धन दौलत में बढ़ोतरी करने के बेहतरीन मौके भी प्राप्त होंगे। घरेलू जीवन भी आपका अच्छा रहेगा। अचानक से आपको सेहत से संबंधित परेशानियां बढ़ सकती हैं। आप अपने सेहत के प्रति, आप अपने जो भी आपके क्रियाकलाप हैं, आप अपने सेहत के प्रति सावधान रहें, लापरवाही न बरतें। स्थान परिवर्तन हो सकता है, आप एक जगह से दूसरे जगह स्थान परिवर्तन कर सकते हैं। नौकरी पेशा वाले जातकों को भी ट्रांसफर हो सकता है। स्थान परिवर्तन करना मानसिक और शारीरिक रूप से आपको सुख देने वाला है। आपको अपने खर्चों पर भी थोड़ा सा कंट्रोल करने की जरूरत रहेंगे। सफलता की उम्मीद दिख रही है। सोच समझकर आपस में पति पत्नी के साथ आप एक दूसरे से विचार कर सकते हैं और सही निर्णय ले पाने में आप काफी सक्षम होंगे। आपको वाहन आदि का विशेष काफी ज्यादा लाभ मिलेगा। आप वाहन की प्राप्ति कर सकते हैं तथा अपने जीवन में आप जिस मौके की तलाश कर रहे थे वो भी आपको विशेष प्राप्त होने वाली हैं। इसके साथ ही आपको बताना चाहेंगे कि आपको अपने जीवन में अगर आप सफलता को प्राप्त करना चाहते हैं, अगर आप अपने जीवन को सुफल और सानिध्य बनाना चाहते हैं तो आप रोजाना सुबह उठकर सबसे पहले देवी देवताओं के मूर्तियों को देखना अवश्य प्रयास करें और आपको हर एक कार्य में अवश्य ही सफलता प्राप्त होने वाली है। और आप इस मंत्र का जरूर उपाय करें। ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्षम मंगलाय तनोहरि। इस मंत्र का कम से कम सुबह उठकर आप ग्यारह बार जाप करें, आपका दिन सफल रहेगा। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।